जासी में स्मार्ट सिटी योजना के अंतरगत निलाम की जा रही दुकानों में पहले से व्यपार कर रहे फुटपाती दुकानदारों को प्रात्मिता दिये जाने को लेकर नगर निकब में प्रदर्शन करते हुए व्यपारियों ने ग्यापन सौपा इस दौरान दुकानदारों ने बताया कि फुटपात व्यपारियों को हटा दिया जा रहा है जिससे इन व्यपारियों के सामने आजिविका की समस्या खड़ी हो गई है कासगंज के सभी थानों पर थाना समधान दिवस का आयोजुन किया गया जिसमें डीम एस्पी ने जन समस्याओं को जल्द गुडवत्ता पून निस्तारण करने के आपश्चक दिशा निर्देश दिये थाना दिवस के दौरान स्टीम सीयो सहित अन्य विभागों के अधिकार करमचारी गण मौजूद रहे विदेशों में नौकरी दिलाने के नाम पर करोड़ू ठगने वाले गिरहु का पुलिस ने भाणा फोन किया है इस मामले में गिरहु के सरगना सहित आठ ठगों को पुलिस ने रबोचा ये ठग स्कॉलर्शिप का लालज देकर छात्रों का ख रहे हैं थे कि रास्ते में किसी तरहां व्यापारी ने गाड़ी से कूद कर जान बचाये और पुलिस को सूचना दी सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायलावस्ता में व्यापारी को अस्पताल में भर्दी कराया और कारवाई में जुटी गाज़बाद के थाना कोशामी पुलिस ने फरजी आई-ए-स महिला समें तीन अभ्युक्तों को गिरफतार किया है जिसमें थाना कोशामी शित्र के एक काफे में जाकर महिला ने पैसे न दे जाने को लेकर अपना फरजी आई-ए-स अधिकारी की आई-डिन्टेटी बताई मौकीपर कैफे मालिक ने कोशामी पुलिस को बुलाया जिसके बाद पुलिस ने जाच की तो महिला और उसके तीन सहीयोग्यों को गिरफतार किया और जिल भेज दिया बस्ती में लूट की एक हैरान कर देनी वाली घटा सामनी आई है बदमाशों ने हाथ में नकली पिस्टल लेकर दुकान मालिक के सर पर नकली पिस्टल को सटा दिया दुकांदार को जम कर पीटा और लूट की खुशिश की बदमाशों को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है लूट की ये पूरी घटना से स्टीवी कैमरी में क्याग हो गई है जनपद में सी एच्सी प्रभारी सतीश कुमार के निर्देशन में डाक्टर गौरव कुमार और डाक्टर जोज सिंग ने चर्थावल कस्वी में चल रहे फरजी अस्पतालों पर छापे मारी की इस छापे मारी के दौरान कुछ अस्पताल बिना बोर्ड के बन मकानों के चलते पाए गए जिसके बाद सी एच्सी की टीम ने अस्पताल संचालकों को नोटिस दिया इस दोरान ज्यादतर फरजी अस्पताल संचालक अपने अस्पताल बंद कर मौके से फरार हो गए आज शाम को खत्म हो रहे पंचक के बाद कावडियों के संख्या में तेजी से बढ़ने की उमीद है गडा कावड भी हजारों की संख्या में पहुँशने की संभावना है जिसके मद्यनजर SDM रिशिकेस ने कावड शित्र में पढ़ने वाले सभी आंगनवाडी और स्कूलों की छुटी 31 जुलाई तक कर दी है वहीं कावडियों के संख्या बढ़ने की सुचना से पुलिस मेहकमे ने भी अपनी कमर कसली है उत्राखन के पूरुष स्वास्त मंत्री और किच्छा के वर्तमान विधायक तिलक राजबीहर का स्वास्ते बिगड़ा पाच्वधे धन्ने को संभोधित कर रहे थे कि अचानक तिलक राजबीहर जमीन पर गिर पड़ी जिन्हें सामदाइक स्वास्ति के इंगर में भरती जनपद में बनाए गए सभी परिक्षव केंद्रों का निरिक्षण किया साथे सुरक्षा विवस्था के लिए पुलिस बल की समेक्षा का संबोधित कर आविश्चक दिशा निर्टेश दिये। यूपी के पिलिभी जनपद में पुलिस अधिक्षक पियारो बनकर डाक्टर के साथ धुखदड़ी कर धनराशी ठगने वाले साइबर अपरादी को पुलिस ने ग्राफतार कर लिया है ग्राफतार किये गए साइबर अपरादी का लंबा अपरादी के इतिहास है। बरेली थाना सीबी गंश के खगोडा मंदीर के पास एक अग्यात महला का शब मिला था पुलिस ने आरूपी की तलाश की और मामले को खुशल आनवरन किया तो इस मामले में मंदीर का बाबा ही महला का हत्यारा निकला पुलिस ने बाबा को हिरासत में लेकर विधी कारिवाय गाज़बाद में पूलिस ने गिरू का पर्दाफाश किया है पतादे दिल्ली चांदे चौक में दुकान खरीद कर चोरो का गिरू एलक्रॉनिक समान चुराकर लाखों का वियपार कर रहा था पूलिस ने इस दौरान 35 लाख के एलक्रॉनिक समान के साथ तीन लोगों को गिर झाल झाल